शिक्षक बहाली में कुछ ना कुछ नया मोड़ हमेशा आ रही है। जब से ये नियमावली बनी है तभी से इसका विरोध शुरू हो गया है और जब फॉर्म का डेट दिया गया, फॉर्म भरने का जो bpsc के द्वारा आयोजित होना है, उसमें भी लगातार देख देखते हुएगा जुलाई वाले अलग विद्यार्थी लगा अपना <clears throat> एग्ज़ाम देने के लिए मांग कर रहे हैं कि उन्हें भी ए पेयरिंग में शामिल किया जाए। और आगे भी बहुत सारे लोग हैं, तो उसी कड़ी में देखिए एक और नया मोड़ आ गया है। अब क्या है देखेंगे। यहाँ पे आज का पेपर का ये न्यूज़ है, अध्यापक बहाली की परीक्षा में टीटी शिक्षक नहीं लेंगे हिस्सा, बहिष्कार का ऐलान। यानी कि जो है शिक्षक टीटी के द्वारा शिक्षक हुए हैं वह इसमें भाग नहीं लेंगे। टीटी शिक्षक संघ की प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक के उपरांत संघ ने सर्वसहमति से यह निर्णय लिया है कि नई अध्यापक बहाली परीक्षा का बिहार के सभी दो लाख टीटी शिक्षक बहिष्कार करेंगे। टीटी शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अमित विक्रम का कहना है कि जो दो लाख टीटी शिक्षक उत्तीर्ण हैं वे किसी भी शर्त पर bpsc द्वारा आयोजित शिक्षक बहाली परीक्षा का हिस्सा नहीं बनेंगे। यानी इन लोगों का साफ कहना है कि वो फॉर्म को अप्लाई नहीं करेंगे। ये सर्वसहमति से लिया गया फैसला है, जिसमें दो लाख टीटी शिक्षक बहाल हुए थे, उसमें से सभी का कहना है कि नहीं लेंगे, बहाली परीक्षा का हिस्सा नहीं बनेंगे और फॉर्म नहीं भरेंगे। अब देखिए, उन्होंने आगे कहा कि शिक्षा के अधिकार कानून के तहत 2012 से लेकर 22 तक बहाल हुए दो लाख शिक्षक टीईटी की परीक्षा पास कर ही शिक्षक के पद पर बहाल हुए हैं। हम अपनी योग्यता साबित कर चुके हैं, तो वह अब वह किसी भी प्रकार की परीक्षा का हिस्सा क्यों बने। उन्होंने कहा कि सरकार उनके इतने सालों के अनुभव का कोई मोल नहीं रखा। यानी कि उन लोगों का साफ कहना है कि 2012 से 22 तक, यानी कि 12 से 22 तक 10 साल उन्होंने जो कार्य किया उसका सरकार ने कोई मोल नहीं रखा। उन्होंने कहा कि सरकार उनके इतने सालों के अनुभव का कोई मोल नहीं दी, जबकि नियमावली की कंडिका, यानी कि जो नियम शिक्षक नियमावली 2023 है, उसमें इनके द्वारा बताया जा रहा है कि जबकि नियमावली की कंडिका आठ में कहा गया है कि पूर्व से नियोजित शिक्षक उनके लिए अलग से व्यवस्था की जाएगी, यानी कि जो भी नियोजित शिक्षक हैं जो पूर्व से कार्यरत हैं उनके लिए अलग से व्यवस्था की जाएगी। अलग से व्यवस्था करने का अर्थ हुआ कि एग्जाम का हो सकता है या ट्रेनिंग का व्यवस्था किया जा सकता है या एक्स वाई जेड जिस प्रकार का व्यवस्था करके उनको राज्यकर्मी की दर्जा दिया जा सकता है। अलग से कोई व्यवस्था किया जाएगा। शिक्षकों के लिए अलग से कोई प्रक्रिया नहीं अपनाई गई, इसलिए टीटी शिक्षक संघ सभी नियोजित शिक्षकों को स्पष्ट संदेश देना चाहता है कि वह इस बहाली प्रक्रिया का हिस्सा नहीं बने। यही दे दिया गया है आज के पेपर में और ये लोग का मीटिंग में यही निर्णय लिया गया। अब आगे देखते चलिए, अभी तो आज फॉर्म यानी कि मात्र दूसरा दिन है। अब इसमें देखिए आगे क्या-क्या न्यूज आता है। यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो आप Examtour को सब्सक्राइब कर लें, आपको हमेशा सबसे पहले सबसे सटीक सबसे प्रमाणित न्यूज़ आपको मिल जाएगी। एक बात और मैं बता दूं, जो भी इस शिक्षक नियम अभ्यर्थी हैं वो अपने अध्ययन पर ज़्यादा ध्यान दें और हमेशा कोशिश करें कि एक सेट प्रैक्टिस करें ताकि उनका अध्ययन विधिवत रहे। और जो भी अभ्यर्थी हैं किसी भी प्रकार का कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, जय।